बीजेपी एक ही सैंतालीस से प्लस आएगी,
अब अब बताइए ये
बीजेपी तीस पे सिमटती दिख रही है यहाँ अभी तक तो समीकरण जो है। सरकार साहब मैं बता दिया आपको मिली जुली बननी, कति नहीं बन सकती, डेफिनेट लिख के देता।
बनेगी सरकार तो।
पतरा देखता है, ये पंडित जी है, शायद ये भविष्यवाणी इनकी।
योगी जैसा तो मिल जाए मुख्यमंत्री हरियाणा को तो बहुत कुछ हो जाए, और पूरी मतलब बहुमत से जिता दे हरियाणा। अगर योगी को दे दे हरियाणा में ना तो सुधार हो सकता नहीं, कुछ नहीं है।
क्या नाम है आपका?
राम अवतार भारद्वाज।
अच्छा, आप हरियाणा के रहने वाले हैं।
यस,
क्या लग रहा है किसकी सरकार है?
सरकार बीजेपी की ही बनेगी।
अच्छा,
हाँ, पूरे बहुमत से बनाएंगे, पूरे पूरे बहुमत से सरकार आएगी।
अरे अंकल तो कह रहे हैं लेकिन बहुमत से नहीं बनेगी,
सैतालीस पचास सीट दिखा रहे हैं आज।
सैतालीस से पचास सीट।
हाँ, उसमें सर्वे के रिपोर्ट में उसमें आज का जो वो आता है, जो ये दिखा रहे हैं ना, हर हर विधानसभा में ये जीतेगा, ये जीतेगा, ये जीतेगा।
लेकिन आपके गांव वाले तो कह रहे हैं कि नई सरकार बनेगी,
इकतीस सीट दिखा रहे हैं कांग्रेस की, चारों सीट गुड़गांव में जीतेंगे,
ये तो अलग दावा कर रहे हैं।
गुड़गांव में चारों सीट जीत जाएंगे पंडित जी, हम सब संन्यास ले लेंगे।
चारों सीट जीत जाएंगे, चारों सीट जीत जाएंगे।
आप आप इधर आ जाइए, आप इधर आइए, इधर आइए, आप आप इधर आइए।
अगर पंडित जी अगर पूरा बहुमत दे देती है ना बीजेपी तो हम भाई संन्यास ले लेंगे, कति कोई काम नहीं छोड़ देंगे।
<laughs> आप आइए। हाँ
नहीं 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 नहीं, हम तो
अच्छा, आप आप आप, आप बताइए।
हाँ,
हाँ, चारों सीटें आएंगी, कितनी बीजेपी आ रही है?
चारों सीट चारों सीट आएंगे, बीजेपी एक ही सैंतालीस से प्लस आएंगे।
अब अब बताइए ये सैतालीस
बीजेपी तीस पे सिमटती दिख रही है यहाँ अभी तक तो समीकरण जो है, नहीं समझे, इससे ज्यादा नहीं है।
जो आंकड़े दिखा रहे हैं ना, उसके आंकड़े दिखा रहे हैं, ये क्या नाम है ये, ये
ठीक है, सर्वे के आंकड़े आ गए।
हाँ, सर्वे के आंकड़े दिखा रहे हैं, ये चाल सैंतालीस से पचास दिखा रहे हैं।
देखिए तजुर्बे में ये आपसे ज्यादा उम्रदार है, इन्होंने कई चुनाव देखे हैं।
हाँ, उम्र में ज्यादा है। हाँ,
ये साफ साफ <laughs> ये साफ साफ ये साफ साफ बता रहे हैं कि किसी की सरकार नहीं बन रही।
नहीं, सरकार तो बनेगी बीजेपी की
सरकार साहब मैं बता दिया आपको मिली जुली बननी, कति नहीं बन सकती, डेफिनेट लिख के देता।
बनेगी सरकार तो।
ऐसे कैसे होगा जब वो कह रहे हैं कि नहीं बनेगी और आप कह रहे हैं बनेगी?
देखो, चालीस सीट भी आ गई तो बना जाएंगे, पैंतीस भी आएगी तो जब भी बना
हाँ तो मिली जुली बनेगी, मिली जुली बनेगी, बनेगी तो सही, पर मिली जुली बनेगी, मिली जुली। हाँ
हाँ, उसमें सैतालीस दिखा रहे हैं, सैतालीस से पचास आंकड़े में आज के आंकड़े नहीं।
हुड्डा कह रहे हैं साफ कर देंगे अब की बार। हुड्डा कह रहे हैं साफ कर देंगे बीजेपी को।
हाँ, हुड्डा हुड्डा तो कहने दो, हुड्डा का क्या होता है।
नहीं, वो हुड्डा पूर्व मुख्यमंत्री है राज्य के,
हाँ, पूरे हाँ पूरे मुख्यमंत्री हैं। हुड्डा ने रोहतक ही चमकाया और क्या चमकाया।
वो कह रहे हैं अब की बार बीजेपी साफ कर देंगे।
बीजेपी साफ ही नहीं होती उनसे,
क्या बात है, अभी लोकसभा में नहीं देखा पांच सांसद चुन
वो अपनी सीट बचा लेगा, मंजू हुड्डा ही हरा देगी उनको।
गढ़ी सांपला से
हाँ, गढ़ी सांपला से बहुत आगे है मंजू हुड्डा।
मंजू हुड्डा हरा देंगे उनको, मतलब भूपेंद्र सिंह हुड्डा चुनाव हार जाएंगे।
हार जा हार भी सकते हैं सौ परसेंट, ऐसी कोई बात नहीं।
नहीं, भूपेंद्र हुड्डा नहीं यार, भूपेंद्र हुड्डा नहीं यार, ये तो क्लियर है, क्यों पूरा तजर्बा है उसको, आंकड़ा लगा लेगा कहीं ना कहीं ले दे के कुछ ना कुछ कर देगा।
जनता
आई समझे, ये तो राजनीति में चलता है इतना, तो कुछ ना कुछ दबाव देगा, कुछ प्रेशर देगा।
हाँ, हार भी तो गया था, राहुल गांधी भी तो हार गया था स्मृति ईरानी से, कोई बड़ी बात नहीं है। जनता है, जनता है,
नहीं, इस बार इस बार इस बार राहुल गांधी जीत गए, स्मृति ईरानी हार गई।
हार गए। जनता जनार्दन है, कोई भी कर सकता है, कुछ भी हो सकता है।
जनता के हाथ में जिताना रहा।
तो वो कांग्रेस कह रही है कि जनता इस बार हरियाणा की जनता मेरे साथ है।
हरियाणा की जनता नहीं है साहब। जैसे वो नूह में अभी मामन खान बोल रहा था कि हम हिंदुओं को कर देंगे, फलाना कर देंगे, ये ज, ये ज, वो आ गया तो कहाँ नुकर हमारी आठ आठ तारीख को सरकार बन जाएगी, हम हिंदुओं को भगा देंगे, फलाना ढिकड़ा। ये मामन खान ऐसे टीवी में भी आ रहा था वहाँ।
कहाँ सुन के आए आप? अच्छा, टीवी में देख के आए।
हाँ
तो मामन खान का भी कुछ असर पड़ेगा, क्योंकि पिछले साल ब्रजमंडल यात्रा जो हुई थी उसमें नूह मेवात यहाँ से कुछ ही दूरी पर है, ज्यादा दूरी पर भी नहीं है, तो उस तरह का भी कोई अभी हवा चल रही है चुनावों में इस तरह की कोई?
नहीं, मामन की कोई ऐसी हवा नहीं चल रही है फिलहाल। चला था वो जब थोड़ा पंगा हुआ नूह में तब हुआ था, अब ऐसा कुछ नहीं है अभी तो। पता क्या कांग्रेस पे क्यों भारी बनती जा रही, कांग्रेस क्यों उठती जा रही है? बीजेपी से कुछ तो जाट लोग नाराज है, कुछ माउंडन नाराज है,
अच्छा, अब अब आया है मुद्दा, अब आया है मुद्दा, अब आया है। बीजेपी से कुछ जाट नाराज है और कुछ मोमडन।
माउंडन नाराज है, क्योंकि वो माउंडन के उसके उन बच्चे शैतानी करते, वो बदमाशी करते, तो उनको उठा के बंद कर देती है बीजेपी। ये काम अच्छा करती है, परंतु अच्छा करती है, हाँ, जो बदमाशी करते हैं उसको बंद भी करना चाहिए। जो गलत चल रहा है, प्रशासन को मतलब खराब कर रहा है, बंद करना चाहिए, तो वो बीजेपी अच्छा कर रही है, परंतु उससे माउंडन नाराज है। क्यों? अब तकलीफ होती है बच्चे किसी को उठा के बंद करेंगे तो तो वो कहानी है। और जाट नाराज वो है ही, आपने उसके थे वो तो पीछे, तो इसलिए थोड़ा सा असर पड़ेगा बीजेपी पे यहाँ जाके। अब जाटों का और माउंटन के वोट नहीं है बीजेपी।
बीजेपी पे आरोप लगते हुए आए हैं कि जाटों को नाराज कर दिया, किसानों को नाराज कर दिया, सैनिकों को नाराज कर दिया, निचले तबकों को नाराज कर दिया और बड़े बुजुर्ग जो उनको नाराज कर दिया कि भाई पेंशन नहीं मिलती।
नहीं, पेन,
ऐसे कैसे सैंतालीस सीटें आएंगी फिर?
पे, पेंसिल तो मिल रही है, तीन हजार का वादा किया था, तीन हजार आ रही है।
ठीक है, अब किसान किसान
हैं? किसान को वो दे तो दिया, एम एस सी के क्या कह रहे थे, दे दिया दिया है, कर्जा माफ भी कर दिया किसानों का, वो, वो लोन ले रखा था जो, अब पहलवान को भी मना लिया।
एम एस पी चौबीस फसलों वाली एम एस पी दी है। और पहलवान कहाँ मना लिया? विनेश फोगाट कांग्रेस से चुनाव लड़ रही है,
हाँ फोगट पहलवान पहलवान
तो मना कहाँ लिया? नाराजगी तो है ही। ऐसे कैसे सैंतालीस सीटें आएंगी?
सैतालीस आ जाएंगे,
आ जाएंगी।
बताया होगा शायद आ गई हो, पतरा देखता है ये पंडित जी है, शायद ये भविष्यवाणी इनकी।
क्या आप पतरा देखते हैं? <laughs> आपकी बात से देखो यहाँ पर कोई सहमत नहीं है। आप कह रहे हैं सैंतालीस, वो कह रहे हैं मिली जुली सरकार है।
आ जाएगी सैतालीस, सैतालीस से पचास दिखा रहे हैं।
कौन बनेगा फिर मुख्यमंत्री?
मुख्यमंत्री तो अभी फिलहाल तो Nayab singh saini बना रहे हैं, अभी
मुख्यमंत्री बनेगा जो मोदी चाहेगा। बीजेपी की सरकार, बीजेपी की सरकार बनी तो मोदी चाहेगा वो मुख्यमंत्री बनेगा। जैसे पीछे
जो संघ और बीजेपी जाएगी,
क्योंकि जो बीजेपी का बैठा है ऊपर मोदी जी, वो चाहेगा उसको मुख्यमंत्री बैठाएगा।
उन्होंने तो बोल दिया कि Nayab singh saini हमारे मुख्यमंत्री।
नायब सिंह तो नहीं, और ही किसी को बैठाएंगे। अब देखो सरकार बिजली बनेगी जब पता लगेगा कौन बैठा रहे।
आपके हिसाब से कौन हो सकता है?
नहीं, ये तो कभी कुछ नहीं पता।
देखो दावा राव इंद्रजीत सिंह ने भी किया, अनिल विज ने भी किया, कुलदीप बिश्नोई ने भी किया।
बीज ठीक है वैसे, बीज बीज को तो सुनो, बीज को बैठाना तो पहले बैठाना था इन्होंने, क्यों बीज तो सही कर देता, कति हरियाणा को बिल्कुल सही कर देता।
तो Yogi Adityanath का भी नाम यहाँ पर आया है। Yogi Adityanath के बारे में हरियाणा में पिछले है?
योगी जैसा तो
योगी जैसा तो मिल जाए मुख्यमंत्री हरियाणा को तो बहुत कुछ हो जाए, और पूरी मतलब बहुमत से जिता दे हरियाणा। ऐसा मुख्यमंत्री बैठा दे ना सख्त सिंह, अगर उठाओ और अंदर डाल दो भ्रष्ट आदमी को, ऐसा जो भी भ्रष्ट है उसको अंदर डाल दो, दारू वाला हो, झगड़े वाला हो, इनको सबको अंदर डाल दो जेल में, जो देश को भ्रष्ट कर रहे हैं। बड़े बूढ़ों की कदर नहीं करना, उग्रवाद करना, झगड़ा करना, लड़ाई करना, प्रसाद करना, तो मैं तो एक चाहता हूँ कि उनको बंद करो सब, ऐसा नहीं।
तो आप लोगों की नाराजगी सिर्फ और सिर्फ खट्टर से है।
खट्टर तो लायक ही नहीं, लायक ही नहीं है। मैं तो कई बार बोल चुका, खट्टर नहीं है सी एम लायक, ऐसा जिसको बोलना भी नहीं।
Yogi Adityanath Yogi Adityanath प्रधानमंत्री मोदी से कोई नाराजगी नहीं है।
योगी जी का डिसीजन बहुत अच्छा लगा हमने, उसकी तारीफ करते हैं, और ऐसा नेता तो चाहिए देश को, ऐसा भविष्य के लिए, क्यों आने वाली पीढ़ी यानी हमारी खराब हो जाएगी अगर योगी को दे दे हरियाणा में ना, तो सुधार हो सकता नहीं, कुछ नहीं है। योगी तो पी एम लायक है एक्चुअल में, तो देश का उद्धार कर दे।
चलो ये भी एक भविष्यवाणी यहाँ पर हुई है। आप भी बोल रहे थे, आपने ही स्टार्ट किया था Yogi Adityanath वाला, तो
योगी का जी मेरे को बहुत पसंद है, इसलिए बोला मैंने।
क्या क्या पसंद है उनको?
उनका जो कार्य जो कार्य कर रहा है, निष्पक्ष कर रहा है, बिल्कुल बहुत अच्छा नेता है, साफ छवि का है, ना कोई उस पर आरोप, ना कोई, अब नू कहने को तो कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन एक नेता होना चाहिए जैसे योगी है, ऐसा नेता मेरे को।
तो देखो वो तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, तो वो हरियाणा में कैसे आ सकते?
हाँ, हरियाणा में मैं चाहता हूं कि वो यहाँ आके लड़े और यहाँ उनको जिताएं।
अच्छा, आप ये चाहते हैं कि यहाँ रैली करे और बीजेपी को जिताए?
हाँ, नहीं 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 नहीं, यहाँ का मुख्यमंत्री बनाए हम उसको, हरियाणा का मुख्यमंत्री बनाए।
हरियाणा का मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ,
जी हाँ,
तो उत्तर प्रदेश में कौन बनेगा?
उत्तर प्रदेश में और संघ के बहुत आदमी हैं, उनको बैठा देगा।
ऐसे तो हर जगह Yogi Adityanath की मांग हो रही है।
बिल्कुल अच्छे आदमी का हर जगह मांग होती है।
क्या काम उनके अच्छे लगते
मेरे को देखो रोज,
हैं? एक एक चीज आप बताइए, जैसे आपने उत्तर प्रदेश में उनका शासन देखा, टीवी पर न्यूज भी वगैरह देख, सब देखते होंगे आप, आपको हरियाणा में ऐसे कौन से काम लगते हैं कि जो Yogi Adityanath करवा सकते हैं?
बिल्कुल देखो ऐसा है, यहाँ पे अगर योगी जी आते हैं, पहला बात तो भ्रष्टाचार खत्म करेगा, दूसरा रोजगार देगा, तीसरा जो गुंडे मवाली जो घूम रहे हैं, आज दिन आए गोली मार गोली चल रही है, वो नहीं चलेगी। यूपी में क्या किया उन्होंने, यही तो किया है, और यही हमें चाहिए।
इंसान को क्या चाहिए? आज़ादी। आज़ाद हुए कितने साल हो गए हमको? सैंतालीस में हुए थे, आज कितने साल हो गए, लेकिन आज़ादी फुल आज़ादी नहीं है यहाँ पे।
मतलब पहले नंबर पर आप रखना चाहते हैं कानून व्यवस्था, कानून व्यवस्था सुधरनी चाहिए।
जी हाँ, बिल्कुल। हमारे यहाँ गुड़गांव के अंदर कानून व्यवस्था बिल्कुल ख़त्म है। अगर हम पुलिस चौकी में या थाने में कहीं जा कर के कोई अपराध कर रहा है उसके बारे में रिपोर्ट लिखवाने जाते हैं तो वहाँ भी दो चार तो बार तो ऐसे कहते हैं ठीक है बैठो, बाहर बैठो, बाहर बैठो, लिखते हैं। ऐसा क्यों? जब एक आदमी मैं मजबूरी में हूँ, किस लिए जाते थाने में के अंदर? अपनी सहायता के लिए, अपनी मजबूरी में जाते हैं, और वो मजबूरी को नहीं सुनते हैं तो फिर किस लिए बैठा रखे हैं ये?
चलिए, तो ये भी एक मुद्दा है हरियाणा में। हरियाणा में हम जगह जगह घूम रहे हैं, लगातार इस तरह की मांग आ रही है कि Yogi Adityanath जी की रैली कराई जाए यहाँ पर, तो बीजेपी इतनी सीट से इतनी सीट पर भी आती है। और कुछ लोगों का दावा ये भी है कि हरियाणा में उनसे चुनाव लड़ाया जाए और उनको यहाँ का मुख्यमंत्री बनाया जाए, क्योंकि लोग कानून व्यवस्था को ठप बता रहे हैं, कह रहे हैं कि कानून व्यवस्था को ऊपर बढ़ाना होगा। अगली सीरीज में हम दूसरी जगह चलेंगे, दूसरे विधानसभा चलेंगे और टटोलेंगे हरियाणा विधानसभा का समीकरण, किसकी सरकार बन सकती है। पांच तारीख तक के लिए जुड़े रहिए IndiaTV पर।